करनाल करन लेक पर कांगर्स प्रदेश अध्यक्ष अशोक तवर कार्यकरतों की मीटिंग लेने पहुंचे और आने वाले समय में बीजेपी के खलाफ मुकाबला करने के लिए कार्यकरतों में जान फूकने का नया टोनी दिया कार्यकरतों को कांगर्स पार्टी के प्लान से अवगत कराया उन्होंने बीजेपी पर समार्ट सीटी बनाने की योजना पर भी निशाना सादा और कहा कि समार्ट सीटी करनाल वैफ रीदाबार के अलावा और पी कई शहरों की अंदेकी क्यों की गई आज मैं समझता हूँ कि जहां सरकार की तरफ से बात करें तो पुरा प्रदेश आज सरकार के खिलाफ धरनों पे कई सरकों पे किसान बैटे हैं कई करमचारी बैटे हैं कई वैपारी बैटे हैं पुरे प्रदेश की बदाली के लिए आज बारती जंता पार्टी की सरकार प्रदेश की और केंदर की जिम्मेदार हैं। और हैसे में मैं समस्ताओं की तमाम कॉंग्रेस जनों को चाहिए वो हमारे सीनियर लीडर्स हों, चाहिए हमारे चुनाव लड़े हुए साथी हों, संग्ठन के पताधी कारी हों, सब को उनकी आवाज बुलंद करने के लिए निकलना चाहिए। वहाँ पर मेंबर लिए, वो भी इसी तरीके से सारे रिष्टेदार और उनके जो बहुत नजदीकी लोग हैं, उनको उसमें भरने का काम किया और मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी धांदली की तरफ संकेत है, आने वाले समय में किस तरीके के लोग भरे जाएंगे, ये सा पता चलता है उससे, तुम मैं समझता हूँ, वहीं कांगेस परदेर रिष्ट श्रशोकतवर ने मुकमत्री द्वाया चलाएगी सीम विंडो को भी खोकली योजना बताया और कहा कि परदेश बर में लाखों शिकायतें सीम विंडो पर आई हैं, जिनका कोई समाधा नहीं विंडो जो है ब्लैक होल है, जिस तरीके कहते हैं ब्लैक होल उसमें कुछ पता ही नहीं है, ऐसे ये भी है, विंडो में कुछ चला जाता है, उसके बाद उसके कोई उसमें उपर कारवाई नहीं है, हम मैं समझता हूँ कि मुख्यमंत्री जी को आज विंडो शुरू करे हु उनकी केविनेट को एक फैसला करना चीए, सरकार को बताना चीए कि विंडू में कितनी शिकायते आई, किस तरह उसका समाधान हुआ और कितने जो शिकायते थी उसका कोई किसी तरीके का हल निकला. जो हमें जानकारी है वो कई लाखों में CM विंडो में शिकायते आई थी और मैं समझता हूँ कि अगर उसका निदान करने की, सोलिशन निकालने की अगर बात करें तो सेकडों में भी नहीं होंगी पूरे अर्याना में तो CM विंडो पूरी तरीके से फ्लॉप एक्स्परिमेंट रहा हम लोगों ने भी उस समय समर्थन किया था यह सोच करके कि यह एक अच्छी कोशिश है और अच्छी पहल काम स्वागत करते हैं लेकिन मैं समर्थन करनाल से अजार टीवी निउस के लिए केमरमन कमाल खान के साथ मीजे कमबोज की रिपोर्ट